आप सोचिए कि साल में जो भर्ती दो बार आती थी, वो पिछले दो साल में एक एक बार भी पूरी नहीं हो पाई है, जबकि इसमें हिस्सा लेने वाले छात्रों की संख्या लाखों में है। पहले जो प्रक्रिया छह आठ महीने में पूरी हो जाती थी, वो साल साल भर में पूरी नहीं हो पा रही है। बताइए, इसका जिम्मेदार कौन है? ये सवाल उन लाखों छात्रों का है जो बारहवीं के बाद एयरफोर्स के ग्रुप एक्स और वाई में भर्ती होने के लिए तैयारी शुरू कर देते हैं। साल 2020 और 2021 की भर्ती प्रक्रिया अब तक पूरी नहीं हो पाई है। इसकी वजह से ये छात्र सोशल मीडिया पर लगातार कैंपेन चलाकर जल्द से जल्द रिजल्ट और एनरोलमेंट लिस्ट जारी करने की मांग कर रहे हैं। सबसे पहले तो समझिए कि ग्रुप एक्स और वाई की भर्ती क्या होती है। इन ग्रुप्स के कर्मचारियों को airmen कहा जाता है। एयरफोर्स की ओर से साल में दो बार इनकी भर्ती के लिए परीक्षा कराई जाती है, जो कि हर साल जनवरी और जुलाई में आयोजित होती है। जनवरी में होने वाली परीक्षा को इनटेक वन और जुलाई में होने वाली परीक्षा को इनटेक दो कहते हैं। 21 वर्ष या कम उम्र के ऐसे छात्र जो बारहवीं पास कर चुके हों या इस बार परीक्षा दे रहे हों, वे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी इसके जरिए बारहवीं के बाद छात्रों के पास सीधे एयरफोर्स में जाने का मौका होता है। ग्रुप एक्स में airmen टेक्निकल ट्रेड का काम करते हैं, जबकि ग्रुप वाई में नॉन टेक्निकल काम करते हैं। दोनों ग्रुप के कर्मचारी अधिकारी रैंक के नीचे के कर्मचारी होते हैं। भर्ती की पूरी प्रक्रिया केंद्रीय वायुसैनिक चयन बोर्ड यानी सी ए एस बी द्वारा पूरी कराई जाती है। सोशल मीडिया पर कैंपेन चला रहे अभ्यर्थियों का कहना है कि हर साल दो बार एयरफोर्स की ओर से वैकेंसी निकाली जाती थी, लेकिन पिछले दो साल में केवल दो बार ही ये वैकेंसी आई है। कैंडिडेट्स की शिकायत है कि ये दो वैकेंसी भी अब तक पूरी नहीं हो सकी है। एक परीक्षा नवंबर 2020 में हुई थी, जिसकी सारी प्रक्रिया पूरी हो गई है, लेकिन इसकी फाइनल एनरोलमेंट लिस्ट नहीं जारी की जा रही है। एनरोलमेंट लिस्ट यानी कि लिखित परीक्षा, फिजिकल परीक्षा और मेडिकल टेस्ट के बाद जारी होने वाली फाइनल लिस्ट। नवंबर 2020 की परीक्षा में शामिल एक अभ्यर्थी ने नाम न बताने की शर्त पर द lallan top को बताया, एफकैट जिससे हाई लेवल ऑफिसर को सेलेक्ट किया जाता है, उनकी तीन बार की भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो गई, लेकिन एयरफोर्स एक्स और वाई ग्रुप 2020 इनटेक 2 का एग्जाम जुलाई 2020 में होना था। कोरोना की वजह से वो हुआ था नवंबर 2020 में। उसके बाद फिजिकल जनवरी 2021 में हुआ और मेडिकल फरवरी में हुआ। फाइनल रिजल्ट एक से डेढ़ महीने में आना चाहिए था, लेकिन नहीं आया। फिर उन्होंने नोटिस लगाकर बताया कि एनरोलमेंट 26 जुलाई को आएगा। फिर 26 जुलाई को बताया कि कुछ प्रशासनिक कारणों की वजह से अनिश्चित काल तक के लिए डिले हो गया है, जबकि एयरफोर्स की ये पॉलिसी है कि एग्जाम होने के 30 दिन के अंदर रिजल्ट आ जाना चाहिए, लेकिन कोई अपडेट नहीं मिल पा रही है। ये तो हो गई नवंबर 2020 की परीक्षा की बात, जिसकी एनरोलमेंट लिस्ट अभी नहीं आई है। अब बात जुलाई 2021 में हुई लिखित परीक्षा की, इसका रिजल्ट भी अब तक नहीं आया है। इस परीक्षा में शामिल एक अभ्यर्थी ने द lallan top को बताया, मंत्रालय को बार-बार पत्र लिखने और आरटीआई लगाने के बाद भी कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिला है और वर्ष 2021 में मात्र एक बार ही एग्जाम करवाया गया।
सिलेक्शन प्रोसेस जो होता है उसमें सबसे पहले रिटेन एग्जाम होता है, फिर उसका रिजल्ट आता है। हर बार 30 दिन के अंदर इसका रिजल्ट आ जाता है, लेकिन जुलाई 2021 में इनटेक वन एग्जाम हुआ और छह महीने बीत चुके हैं, लेकिन अब तक रिजल्ट नहीं आया है। पिछली वैकेंसी की एनरोलमेंट लिस्ट नहीं आई है, जबकि इस साल वाली वैकेंसी का रिजल्ट नहीं आया है। कैंडिडेट्स का कहना है कि एयरफोर्स अपनी ही पॉलिसी फॉलो नहीं कर रही है। एक उम्मीदवार कहते हैं कि ग्रुप एक्स और वाई के लिए अप्लाई करने की अधिकतम एज लिमिट 20 साल तक की ही होती है। साथ में एयरफोर्स की ये पॉलिसी भी है कि एनरोलमेंट जारी होते समय कैंडिडेट की उम्र 21 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर इसी तरीके से चलता रहा तो काफी कैंडिडेट्स के लिए दिक्कत हो जाएगी। डिफेंस एग्जाम की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए 18 साल से 21 साल का समय बहुत अहम होता है, लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। सब यही कह रहे हैं कि प्रशासनिक कारणों से रिजल्ट नहीं आ रहा है। वेबसाइट चेक करते रहो। हम बस ये चाहते हैं कि आप कम से कम हमें ये बता दो कि रिजल्ट आखिर कब आएगा। परीक्षा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों का कहना है कि साल 2020 और 2021 का मामला अभी तक अटका हुआ है। 2022 में नई भर्ती आएंगी या नहीं आएंगी, इसे लेकर भी अभी कुछ साफ नहीं है। जनवरी बीत चुकी है और अब तक इनटेक वन के बारे में कोई जानकारी नहीं आई है। पहले जहां एक साल में दो भर्ती आ जाती थी, वहीं अब दो दो साल तक भर्ती लटके रहने की वजह से ओवरेज हो रहे अभ्यर्थियों के अटेम्प्ट्स भी खत्म हो रहे हैं। ऐसे में अभ्यर्थियों ने पीएमओ को चिट्ठी लिखकर एज रिलैक्सेशन और नियमित भर्ती कराने की मांग की है। एयरफोर्स ने 31 जनवरी 2022 को एक नोटिस जारी किया। इसमें कोरोना महामारी की वजह से पैदा हुई अभूतपूर्व स्थिति और प्रशासनिक कारणों को परिणाम की घोषणा में हो रही देरी की वजह बताया गया है। नोटिस में कैंडिडेट से अपील की गई है कि वे नियमित रूप से वेबसाइट और अपना ईमेल चेक करते रहें। केंद्रीय वायु सैनिक चयन बोर्ड यानी CASB की हेल्पलाइन पर भी इससे ज्यादा कुछ नहीं बताया जा रहा है। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथ इंटर्नशिप कर रहे विवेश्वर ने। देखते रहिए दी lallan top. शुक्रिया।